हलो फंडरसंद विहाल अगर आप पहली बार जूद रहे हैं तो मैं आपको बता दूं हम एर पर बॉड के लिए प्रीवियस टैनियर जीके सीरीज को हम डिसकस कर रहे हैं इन्वें पॉलिटी के क्वेश्चन्स जिग्राफी हिस्ट्री और जनल साइस के क्वेश्चन्स हम डि क्या आपका मिट्टी के बरतन में कौन सा रंग यूँज होता था तो यह को सा रंग है यह बताईये देखिए बूरा हरा रंग यह लाल नारंगी एब पीले रंग के घहरे शेड में होता है ठीक है तो इसको हम क्या कहेंगे क्या जावनी है बफ है नीला हरा है या पीला है जल्दी से सोचिये पता इसका सही अंसर क्या होगा ? फ्रेंडस इसका सही अंसर होगा plugs बफ को हम क्या कहते है ? ठीक है ? Bringing a भूर लाल नरंगी और पील रंग के गहरे शेड में होता है तो खुछ इस टाइप पर होता ही तो इसको हम कहेंगे बफा था ठीक है ? देखे अगर आप माजल प्रदेश के किसी भी एक्जाम की त्यारी कर रहे है तो यह पूरा का पूरा एडीशन ले सकते हैं इंब इग्जाम के लिए या फिर अधर किसी भी एक्जाम की अगर आप त्यारी कर रहे हैं, तैक है तो रिकॉर्डिंग क्लासेज आप अपने टाइम के कॉर्डिंग जबर जी अटेंड कर सकते हैं लेकिन साथ में देखिए इसके साथ आपको एडिशन भी मिलते हैं जिसमें आपके नोट्स एक्सक्राइब क्लियर करने के बाद एक्साम क्लियर हो जाएगा नहीं होगा क्योंकि अभी तक भी आपके लिए नहीं होगा तो डेली टेस्ट भी लगाई एं इन कॉशन के बाद यह से जो भी हम डिसकस कर रहें और यह सारा का सारा एक्सेस जो अब टॉपर्स और गॉर्ण्वन्ट स्टाफ मेंबर्स के द्वारा यह बनाया जाता है तो यानि कि आपके लिए काफी यहां पर रहने वाला है सारी जानकार यह आपको वर्टसाइप पर बिल जाएगी next questions के उपर हम यहाँ पर जलेंगे प्रतम बहुत भीक्षुणी बनने वाली कौन थी क्या यह गोतमी थी सुजाता थी महामाया थी या फिर या शोधरा थी देखी जब भी हम भगवान गोतम भुद्ध की बात करते हैं ठीक है पांच साल के बाद ठीक है पांच साल के बाद अब पर पुर्षों को और महिलाओं को न्युक्त किया किसलिए नन बर्ने के लिए ठीक है तो देखिए आपको तो यह क्लियर है कि भगवान गुद्ध की जब भी हम बात करते है ठीक है कई बार examiner कुल पूछ लेता है ठीक है या फिर वर्ष पूछ लेता है ठीक है तो देखिए इनका जो इक्षबाकु वर्ष था ठीक है वर्ष इसको क्षत्री वर्ष भी किरते हैं ठीक है एक्षबाकु ठीक है साथ साथ में आप लिख सकते है क्योंकि examiner पूछ सकता है इक्षवाकू वश्यक्षत्रिय ठीक है अगर हम कुल की बात करें तो कुल भी आपको याद रखना है शाक्य कुल ठीक है और किसके घर पे हुआ था ये राजा शुषोधन के घर में हो था कहां में हो था राजा शुषोधन सासाथ में नोट उन करते रही को कि यह important है ठीक है राजा शुषोधन के घर पे हुआ था भवान बुदह की बात हो रही है तो उनकी मा का नाम था महा माया ठीक है क्या नाम था महा माया नाम था ठीक है अब देखिए आपकी कौलिय वंश से फिका कॉनसे वाज़े थी कोली य वाज़े थी ठीक है अब देखिए यह को क्लिए किलेर होगा की भगवाद बुद्ग का कर जब जरुब है तो उनके सानद के बादे ये यह मा wied है जो अनकी माता थी उनकी वह डेथ हो गई थी ठीक है अब देखिए उनका जो लाउन नाम क्या था, भगवाद बूत का, भगवाग बूत का, फिर न हो, तो देख filthy यहाँ पर प्रतं बहुत मिख्षुनी बढने वाली तो उनकी ही मोसी झी ती यानी कि वह प्रजापती । यह इय। रखो देखिए कोशन तक किस तरह से पहुचा जाता है यह एडवांस लेव लगता है अब अगर आपने इनिवेस के ओपर डेली टेस्ट लगाने हैं क्योंकि डेली टेस्ट लगाने से आपका बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा ठीक है तो आप वर्टस अप कर सकते हैं नेक्स्ट यहाँ पर देखिए सबसे वड़ी संख्या में तामर के सिक्के किसके द्वारा जारी की थे देखिए बहुत से क्वेशन कंफ्यूज करते हैं कि कौन से राया ने कभी यह सिक्के जारी की है सोने के चांदे के आपके तामबे के ठीक है और किसके काल में हुए क्यों गुपतर राजाओं ने सबसे अधिक सोने के सिक्के जारी किये लेकिन जब हम एडवांस लेवल पर जाते हैं यानि कि सबसे ज़्यादा किसमें किये फिर चलो ठीक है गुपतर राजाओं ने कर दिये लेकिन सबसे ज़्यादा, सबसे बड़े लेवल पे, सबसे बड़े लेवल पे किस ने किये फर, जो सबसे बड़े लेवल पे किये वो आपके कुशान थे, ठीक है, कौन थे, आपके कुशान थे, ठीक है, मतलब काफी बड़े होट्स में उने ये सोने के सिक्की जारे किये, अ के लेकिन इंडो ग्रीक की भी बात कर लेते हैं कि अभी माइंड में आ रहा है कि इंडो ग्रीक को की काफी यह कुछ दिखाती थी ओठीक है एक तरफ राजा का चित्र होगा और दूसरी पिछली रिवर्स साइड में किसका होगा या फिर किसी देवता का वो रिप्रेजेंट करेंगे अपने देवता को ठीक है पिछली साइड तो कुछ इस टाइप का यह इंडो ग्रीक के सिख़्े रेते थे ठीक है तो देखिए सबसे बड़ी संख्या में यही पूछा गया कि कोशन देखिए कि सबसे बड़ी संख्या में तामर के सिख़्े किसक सांखय प्रणाली में इश्वर में विश्वाश शामील जो था वो नहीं था ठीक है। आपके इसका सहेंसों पहई सांखय देखिए यह दो निकायों कि अस्तित्तब को मानती थि ठीक है? एक आपका कौन था? एक आपका था टेंप्रेरल बोड़ी ठीक है? temporal body जिसको हम कहते हैं जिसको हम कहते हैं लोकिक शरीर हिंदी में कहें तो लोकिक शरीर ठीक है और दूसरा आपका हो गया subtle body ठीक है subtle body जिसको हम कहेंगे शुक्षम ठीक है शुक्षम शरीर जिसको हम कहते हैं ठीक है यानि कि इसका में मतलब क्या था कि मृत्यू के बाद क्या होता एक आत्मा दूसरे में परवेश करती है मतलब जैसे ही आत्मा यानि कि शरीर खत्म हुआ उसके तुरंत बाद आत्मा नए शरीर को धारण करती है ठीक है यह इस टैप के इसमें बिश्वास करता है यानि कि प्रणाली आपको clear हो गया Buddhist philosophy, दो bodies मैं आपको बता दिया, temporal body, यानि कि आपका लोकिक शरीर, शूट्शम शरीर ने की subtle body, ठीक है, इसके उपर यह था, बाकी आपको जाया deep में नहीं जाना है, ठीक है, तो चलिए next questions के तरफ ही हम आप बढ़ेंगे, किसने कहा था कि kingship किसी kingship क नहीं जानती है, ठीक है, देखिए, यहाँ पर kingship, नोज, किंशिप, ठीक है, इसके questions के उपर focus करो, देखिए, यहाँ पर इसका सही answer क्योंगा, बलवन, रजिया, सुल्तान, या फिर मिनहाज, उस मिराज, सिराज, या फिर इबन बतुता, बताईए, देखिए, जब भी हम बलवन की बात करते हैं, राजाओं के बहुत सारे आपको facts पढ़ने के मिलते हैं, और इसी base के उपर ये series आपकरी बहुत ही कारागार साबित होने वाली है, ठीक है, क्योंकि हम इसमें बहुत advanced level के सासा test भी include करने वाले है, daily test की या workshop कर सकते है, बलवन के, बलवन ने ये ची प्रतिमिधी होता है, ठीक है, इनकी प्रतिमिधी करता है, ठीक है, तो ये किस ने कहा था, ये बलवन ने कहा था, ठीक है, तो इसलिए इसका सही अंसरों का option number a, साथ साथ में जिरूर सोचते रहा करें आपना answer, ठीक है, रेत वारी प्रता किस वर्ष लागु की गई थी, कि ठीक है, और एक आपकी जमिनदारी की बात आती है, ठीक है, कन्फ्यूस करते हैं questions, सिंपल सी language में आपको मैं समझाओंगा, अठारवी शतावदी की अंत में, ठीक है, ठीक है, अठारा सुबीस, याद रुखो, ठीक है, ठीक है, ठीक है, इनके द्वारा ये स्थापित की ग पास-पास ये असम, ठीक है, और ये कुछ वहां के प्राउंतों में ये फैली होई थी, ठीक है, फ्रेंग्स, इस प्रणाली में जो भी क्रिशक होते थे, ठीक है, और जो भी किसान होते थे, किसान, क्रिशक, ठीक है, को भूमी का स्वामी माना जाता था, बस इतना याद र तो यह कब इस वर्ष लागू की गई जल्दी से बताईए यह किया गया आपका 1803 में ठीक है इस सोरी सोरी यह इसका सही अंसर होगा 1820 में ठीक है option number B ठीक है 1820 में चलिए next हम यहाँ पर बात करेंगे British के बिरुध British के बिरुध सरप्रथम निमनिकित में से किसने बिद्रो किया था क्या यह संथाल रामपास या फिर मुंडाव खासियो किसने किया था जल्दी संथाना है देखिए इसका सही अंसर क्या होगा जल्दी से सुझे बिर्टिज के बिरुद सरप्रथम निमलिकत में से किस ने बिरुद विद्रोग किया था संथाल, रामपास, मुंडाव या फिर खासियो यह किया था आपका खासियो में ठीक है इंपोर्टन है और देखिए यहाँ से क्वेशन जो बनेगा वो मंगल पांड़े से लेटेड हो सकते हैं कि कोशन बन जाए अपके एक्जाम में ठीक है नेक्स देखिए आप है लाला लाज पत्राए को किसके बिरोध करने के लिए मरते दम तक पीटा गया था ठीक है कब बताईए जनियवाला बाग, जन सहार, गांधी इरवन संधी, साइमन कमिशन या फिर इनमें से कोई नहीं बताईए जल्दी से, सिंपल सी बात है, जल्दी से, ऑप्शन नमर सी यानकी साइमन कमिशन का बिरोध करने के लिए उन्हें मरते दम तक पीटा गया था, ठीक है नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, कैमूर की पहरियां संबंदित है, देखिए क्या ये सत्पुड़ा, बिंदय, अरावली या फिर इनमें से कोई नहीं, देखिए मैप के जरी सम्झाने की कोशिस करूँगा, आपका यहाँ पर बिंदया है, कहाँ पर है, बिंदया रेंज ठीक है, और बाकिये भी आप देख सकते हैं, ठीक है, यह तो फिर आप सिंपल सी बात है, ठीक है, अगर आप Google में टाइप करेंगे, ठीक है, गोगल में अगर आप टाइप करेंगे hills maps ठीक है Indian ranges map ठीक है highest peak का map ठीक है तो आपको ये इस type का map देखने को मिल जाएगा ठीक है ताकि आप और जादा यहां पर according to map समझ पाएंगे ठीक है तो यहां पर विंद्या range होगा ठीक है friends कैमूर hill जो है जिसे कैमूर range भी कहा जाता है ठीक है विंद्या range का ये पूरी भाग मध्या परदेश के जबलपुर जिले के कंटकी से शुरू होता है ठीक है तो ये विंद्या range clear चली तो इसका सही अंसर क्या होगा कैमूर की पाड़िया संबंदित है आपके विंद्या शरेणी से clear next यहां पर देखिए हुंजा किस नदी की साहिक नदी है किस नदी की साहिक नदी है हुंजा बताना है जल्दी से देखिए इसका सही अंसर क्या होगा friends हुंजा नदी की बात यहां पर हो रही है तो बता देजिए इसका सही अंसर है options number a n की सिंधो नदी की साहिक नदी ट्रिक के लिएंगे रचलीए लेड़् करेंट बायुयान के लिस्तिति प्रदान की आधर्शं में इंडल्ब maar प्रिकाए भी बomenaजीए जोड़ी से देखिए में कहीं भी problem आ रही है तो बहुत ही conceptual classes start है ठीक है recording form में आप ले सकते हैं मतलब अगर आपने attend कर ली कुछ भी छूटेगा नहीं यह तो आपको promise दे रहो है ठीक है तो WhatsApp करके आप यह सारी चीज़े experts ले सकते हैं next देखिए आंपे करनाटिक के राहेचूर जीले में हटि किस लिए परشद है important है क्या यह सवन ख् shameless के लिए cuayo copper खिख सोपकरी या फिलो यह लो आयसक क्षेपम हों के ली किस लिए परसिद है करनाटिक राइचूद जिल्में हट्टी किस ली परसेदा है जल्दी सिंगा रुस्तूर्ष का सटोफ रोगा यह आपके गोल्ड फिल्ड के लिए ठीक है सुछेट्रों के लिए यह जी नेक्स्ट यहां पर देखिये जेक वारी बांध किस नदी पर निर्मित किया दिया है क्या ये कृष्णा, घुदावरी, कावेरी या फिर घट प्रावार जल्दी से, जेक वारी बांध देखिए, questions का level देख लीजी एक वार, ठीक है, questions कहां कहां से बनते हैं, आपके हमेरे पुर एक्जाम में, ठीक है, और इनी के base के उपर, इनी के advance level accepted, जो भी रहेगा, ठीक है daily test, join कर लीजी, आपके यहांपर बहुत ही helpful यहांपर जीज़ें होने वाली हैं, ठीक है और यह test, जो हमों free है, लेकिन course अगर आप जोइन करते हैं, तब यह आपको free मिलते हैं, ठीक है, नेक्स देखी, इसका सही answer होगा, option number C, यहनकी कावेरी, और यह आपके एक वार अगर आप enrollment लेते हैं, तो एक साल तक आपके daily test होते लेते हैं, और कब से कम दो, एक से दो मीने की study के साथ, आप अपना exam निकाल देते हैं, यह surety है, निमरिकेट में से कोई साल लो, एवं इसपाथ, सयत्र, एक सारजनिक शेत्र उपकरम नहीं है, ठीक है, जमशेदपूर, भिलाई, राउग, केला, या फिर दुरगापूर, बताना है, पब्लिक, इस नोटा पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज, बताए कोई सा, लो, एवं इसपाथ, सयत्र, बताए, फ्रेंटस का सय अंसर होगा, ऑप्शन नमबर ए, यानिकी, जमशेदपूर, ठीक है, जमशेदपूर, इन में से क्या है, कि लो, एवं इसपाथ, सयत्र, या और दुर्गापुर, यह है, ठीक है, नेक्स्ट देखिए, आफे, निमिल केति में से कौन सा एक, पुनर, बिकरनी उज्जा स्त्रोत माना गया है, क्या ये कोईला, पैट्रॉलियम, नाभी की शक्ति है, फिल, सौर्क शक्ति, ठीक है, रेनेवल सौर्स अफ एनर्जी, ठीक को क्या किया गया है, रेनेवल सौर्स अफ एनर्जी का स्त्रोत माना गया है, ठीक है, यानि की, पुनर, विकरनी उज्जा का स्त्रोत माना गया है, क्लिए, नेक्स्ट या पर देखिए, किस राजे में भार्द की पहली कौटन टेक्स्टाइल में स्थापित की गई थी, बायो में हाइड्रो कारवनों के मुख्य स्त्रोत हैं, बताना है, क्या ये उद्योग, मोटर बाहन, और वर्ग, इकाया, या फिर ये सभी, बताइए, फ्रेंज, देचीफ सोर्स अफ हाइड्रो कारवन इन दे एर जार, इसका सही अंसर क्या होगा, आप्शन नमबर बी, य मोटर बाहन, ठीक है, आपको पता ही होगा, एक सक्रिय ज्वाला मुख्य माउंट एटना है, ठीक है, कहां पे है ये, एक सक्रिय ज्वाला मुख्य कहां पे है जी, बताइए, इसका सही अंसर क्या होगा, फ्रेंज, इसका सही अंसर होगा, आपका आप्शन नमबर बी, यान की इटली में है ठीक है चलिए नेक्स देखिए यहां पर निमली खित में से कौन संभीधान सभा की राज्य समीति का अध्यक्ष था पताई निमली खित में से कौन संभीधान सभा की राज्य समीति का अध्यक्ष था क्या यह डॉक्टर वियार अंभेटकर जी डॉक्टर Constituent Assembly ठीक है जोहलाल नहरूट नेक्स देखिए यहां पर नेक्स ने निमिल खित में से संभीधान की कौन सी अनुसुची राज्य परिशद में सीटों के बटवारे से संभंधित है क्या ये तीसरी अनुसुची है इनकी चैडियूल चौथी पाचवी छटी ठीक है अगर देखिए आपको शेडियूल का कंसेप्ट कलेर नहीं होता है यह पिर कन्फ्यूस करता है तो आप बता सकते हैं शेडियूल खु आपको हम ऐसे ट्रिक्स वापको बता दूंगा ठीक है टू-टाइन स्ट्रेय ट्रिक्स होगी वह तू-सेकंड की ट्रिक्स होगी वह उसलिए जिए जैसा मर्जी वोघ् कोश्च जाए जित्त्ता वर्जिन मौड़िफाइड हो जाए आपके पास अंसर होगा है अगर आपको चाहिए तो देमांट कर सकते हैं क्योंकि क्मेंट करोगे आपकी भारी दीमांड होगी तब डाइजल सिवाता की हम डेक्स वीडियो बनाएंगे इसका सही अंसर होगा option of bn की चोथी अनुसूची में ठीक है बात की होथी राज्य परिशत के सीटों के बटवारे से संबंधित है आपकी चोथी अनुसूची ठीक है next देखिए यहां पर निमलेखित मेंसे किस एक राज् परिश और इशा या फिर जारखंड है निमलेखित मेंसे एक राज्य में राज्य पाल के लिए जंजाती मामलों के एक प्रभारी मंतली की न्युक्ती करना संबेधानिक अनिवारिता नहीं है तो इसका अंसर रहेगा option number n की बिहार में clear next यहां पर देखिए निमलेखित में से किस एक राज्य में बिधान परिशद नहीं है बताना है नहीं है बिधान परिशद बिहार मारास्ट राजस्थान उत्रपरदेश सभी को आता होगा इसका अंसर है बताइए इसका सही अंसर option number c यानिकी राजस्थान में ठीक है next यहां पर देखिए next question है mutual fund एवं stock market के लि regarding ठीक है क्या यह भारत सरकार के पास है RBI के पास है सेवी के पास है या फिर स्टॉक एक्सचेंज के पास है जल्दी से देखिए इसका सही अंसर फ्रेंट इसका सही अंसर होगा option cn की सेवी के पास है ठीक है mutual fund और stock market के लिए जितनी भी आधारवूत जितनी भी regulatory authorities है वो सिर friends OPEC का मितलब क्या होता है Organizations of the Petroleum Exporting Countries ठीक है और यह आपका located है BNA में कहां पर है BNA में है ठीक है लेकिन इसका BNA में कहां जैसे है यह ठीक है यह आपका Austria में है कहां पर है Austria में है ठीक है BNA में ठीक है चली next जापर देखिए किस देश की आर्थिक समरिद्धी ठीक है समरिद्धी का सरबादिक उपयोक्त माप है इसकी GDP, NP यह फिर प्रतिवेक्ति बास्तिवी कोई ठीक है real income ठीक है यह फिर नमें से कोई नहीं 145 का देखिए किस देश की आर्थिक समरिद्धी जो है वो किसकी उपर माप है ठीक है GDP देखा जाएगा MNP यह फिर प्रतिवेक्ति वास्ति कोई यह फिर इन में से कोई नहीं देखिए इसका सही अंसर होगा option number C यहनकी प्रतिवेक्ति वास्ति कोई यहनकी real income ठीक है इसके उपर ठीक है चली next यहाँ पर देख यह एक प्रवाही तरल में घर्शन कहलाता है क्या यह फ्रिक्शन इनाफ फॉलॉइंग फ्लूट इस गाल्ड घनत्व प्रिष्ट तनाव श्यानता या फिर इन में से कोई नहीं ठीक है बताइए यहनकी वेसको सेटे आप्शन नमबर इसका सही होगा ठीक है इसको सीटी इस राइट एंसर यहनकी श्यानता ठीक है चली next यहाँ पर देखिए important questions इसका सोरी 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 माँ आपको एक बार फिर से लेर करवा देता हूं एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड यहाँ पर बात हो रही थी the friction is the following producer called इसका सही अंसर का option नमबर हाँ ठीक है इसको सीटी ही होगा ठीक है next यहाँ पर देखिए velocity of sound is least in ठीक है velocity of sound is least in ठीक है भनी का बेग अलब तम है क्या यह रवर में यह carbon dioxide में oxygen में या फिर बायो में बताए इसका सही अंसर देखिए velocity of sound is least in ठीक है rubber में ठीक है चलिए next यहाँ पर देखिए इसका next questions है यहाँ पर ठीक है next है यहाँ पर which type of lens is used in correcting as diagram system यानि कि देखिए द्रिश्टी वैश्म यह को दूर करने के लिए किस प्रकार की lens का प्रयोग होता है ठीक है क्या यह इसका सही answer क्या होगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही answer होगा option number c यानि की cylindrical lenses यहाँ पर बात होई थी correcting st यानि कि ज्रिश्टी वैश्म में को दूर करने के लिए किस प्रकार के lens का यूज होगा the right answer is option number c इनकी cylindrical lenses ठीक है next यहाँ पर देखिए next question यहाँ पर sodium laurel sulfate एक समाने है क्या है क्या है यह कांच है cement है plastic है detergent है बताई इसका सही answer क्या होगा जल्दी से सोची इसका सही answer क्या होगा देखिए sodium laurel sulfate एक समाने क्या है है जल्दी से देखिए एक क्या है detergent है ठीक है next यहाँ पर देखिए दूध एक है क्या यह पाइस है क्लाइडी विलियन है क्लाइडी तंत्र है या फिर hydrophilic collide है बताईए क्या है दूध है क्या है जल्दी से देखिए इसका सही answer देखिए यह एक emulsion है ठीक है यानिकी पाइस है ठीक है चली नेक्स क्या पर देखिए अधिक पके फलो में रसका जेली में परिवर्तन होने के कारण उसमें मजूद glycosine सेलोज या फिर गम या फिर पिक्रिक अमल क्या होता है बताई अधिक पके फलो में रसका ते जैली में परिवर्तन होने के कारण उसमें क्या होगा याद रखो इसमें पिक्रिक अमल होगा ठीक है option number D is the right answer नेक्स देखिया आपर निमने खितमें से कौन सा एक सर्प विशहीन सर्प है क्यान चेहां है क्या यह एक प्र यहां पर देखिया एक श्रप जेंत रोग समाने याँ पांसकर वह तैसमें अब्र में से बड़े करेंस, और यह सामिन में और मिल जाते हैं, अगर आप अगर को पुछेगा है। अगर मिल जाते हैं लेकिन अगर आप ने हमेपने प्रवोड का एक्वाइब करना के साथ में सिंपल सी बात है, और गातीव के साथ अच्छे से रिट कर लो, टेस्ट लगा लो, हर एक सेग्मेंट के ओपर टेस्ट लगा लो, और एडवांस लेवल देखकर चले जाओ, ठीक है, यानि कि टॉपिक और सब टॉपिक का एडवांस लेवल, यह यह कहीं बुक्स में नहीं होता है आपको, देखिए इसका सेहासर हो आप्शन नंबर सी एन की हीमोफिलिया, ठीक है, ब्लीडर्स रोग से जाना जाता है आपका यह हीमोफिलिया, ठीक है, जो भी आपका सेक्स जनित रोग होते हैं, ठीक है, यह आपके हीमोफिलिया, ब्लीडर्स रोग से यह जाना जाता है, ठीक है, निक्स्ट, यहाँ पर द मातर प्रकाश स्त्रोत है तो इसका सही अंसर होगा बायू लो मिनिसस ठीक है ठीक है बायू लो मिनिसस ठीक है इसका सही अंसर होगा option number C ठीक है चलिए next यहां पर देखिए सिर्फ इतने ही questions आज की ले सकते हैं ठीक है और जाशाय टेस्ट आप लगा सकते हैं क्योंकि हर एक चीज़ को हम यहां पर कवर करें हिमाजों के सभी exam को ठीक है एक बार ही enrollment आपको लेने होती है और एक साल तक आपको यह access में उते रहते हैं ठीक है लेकिन साथ में देखिए आप यहां पर एक से दो मिनी के study के साथ courses join करके किसी भी specific exam के अगर आप क्यारी कर रहे हैं तो उसकी क्यारी अभी से रोल प्ले करेंगे यह माप को भी किया सकता हूं ठीक है तो चलिए इस एक साथ जरहिंच जरहिमाचा होगा